Hello friends, welcome to online study twenty four into seven. ये अब TCS के polity के जो क्वेश्चन हैं उनका पार्ट टू है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इसमें क्वेश्चन मिलेंगे आपको। चलिए बिना टाइम वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, सभी वीडियो की नोटिफिकेशन और पीडीएफ के लिए इसको ज्वाइन करिए। तो क्वेश्चन को लगाने से पहले जिनके आधार पे क्वेश्चन बनाए गए हैं उनको थोड़ा समझ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं, ठीक है। तो संविधान के हमारे कुछ भाग हैं, तो उन भाग को देख लेते हैं। भाग एक में है संघ और उसका राज्य क्षेत्र। संघ यहाँ पे सेंट्रल गवर्नमेंट को बोला जा रहा है, ठीक है, संघ और उसका राज्य क्षेत्र। भाग दो नागरिकता। भाग तीन मूल अधिकार। भाग चार राज्य की नीति निर्देशक तत्व, इसको डीपीएसपी बोलते हैं, directive principle of state policy. भाग चार का मूल कर्तव्य, फंडामेंटल ड्यूटीज। भाग पाँच संघ। भाग छः राज्य। भाग सात कैंसिल कर दिया गया तो इसलिए लिखा नहीं है मैंने, ठीक है। भाग आठ संघ राज्य क्षेत्र। भाग नौ पंचायत। आपको ये सब याद रखने हैं, याद होंगे तो मैं प्रीवियस, मैं तो पढ़ा रहा हूँ previous year है ना, तो उसके अकॉर्डिंग क्वेश्चन फ्रेम होता है। आप फ्रेम क्वेश्चन कैसे फ्रेम किया जाता है, किसके ऊपर ज़्यादा आता है, आप ये सीख जाएंगे। तो अगर आपको ये सब याद होगा तो क्वेश्चन अगर नया भी आएगा तो आपको दिक्कत नहीं होगी, तो आप ये सीख जाएंगे कि क्वेश्चन बनता कैसे है, ठीक है। भाग दस अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र। भाग ग्यारह संघ और राज्यों के बीच संबंध। भाग बारह वित्त संपत्ति, संविधान और वाद समाधान होना चाहिए यहाँ पे, तो नहीं नहीं सही है संविधान। भाग तेरह भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार वाणिज्य व समागम। भाग चौदह संघ और राज्यों के अधीन सेवाएं। भाग पंद्रह निर्वाचन। भाग सोलह कुछ वर्गों के लिए संबंध में विशेष उपबंध। भाग सत्रह राजभाषा। भाग अठारह आपात उपबंध। भाग उन्नीस प्रकीर्ण, जिसमें राष्ट्रपति, राज्यपाल, राज्य प्रमुख, संसद आदि का संरक्षण आता है। भाग बीस संविधान का संशोधन।
भाग 21 अस्थायी संक्रमण कालीन और विशेष उपबंध, और भाग 22 भी इसमें था। तो टोटल कुल मिला के प्रारंभ में 22 भाग हुआ करते थे। तो हो सकता है क्वेश्चन इस पे भी बन जाए कि प्रारंभ में कितने भाग थे, 22 थे। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। इन सबको आपको याद करना है, ठीक है। ये आपको टोटल मिला के अब 20 रह गए हैं। इन सबको आपको याद करना है कि क्वेश्चन के फ्रेम का तरीका आपको पता चल जाएगा प्रीवियस ईयर से। आगे देखते हैं, संविधान में कुछ अनुसूचियां भी हैं। तो पहली अनुसूची कहती है कि भारत 28 राज्य और 9 केंद्र शासित प्रदेशों का राज्य है। दूसरी, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष का वेतन एवं भत्ता, नियंत्रक महालेखा परीक्षक मतलब कैग, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश आदि के बारे में उपबंध लिखा हुआ है। थर्ड अनुसूची में लिखा है मंत्रियों के बारे में, सांसद, विधायक द्वारा ली जाने वाली शपथ। तो क्वेश्चन बन सकता है, आगे बनेगा भी, देखेंगे आगे। चौथी अनुसूची, विभिन्न राज्यों और संघ शासित प्रदेशों के राज्यसभा में सदस्यों की संख्या। पांचवी अनुसूची, अनुसूचित क्षेत्रों और अनुसूचित जनजातियों के प्रशासन एवं नियंत्रण के बारे में। अनुसूची छः, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्र के प्रशासन के बारे में उपबंध। भाग सात, सॉरी अनुसूची सात, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची और समवर्ती सूची, इसको कहते हैं इंग्लिश में कॉन्करेंट लिस्ट। इसमें जो सेवाएं को बांटा गया है उसके बारे में लिखा है। अनुसूची आठ, भाषाएं। अनुसूची नौ, भूमि सुधार संबंधी अधिनियम। अनुसूची दस, दल परिवर्तन के आधार पर निहरता के बारे में उपबंध। अनुसूची ग्यारह, पंचायतों की शक्तियाँ। अनुसूची बारह, नगरपालिकाओं की शक्तियाँ। तो ये बारह अनुसूची हैं कुल। तो हर एक अनुसूची क्या कहती है इसके बारे में आपको बिल्कुल कंठस्थ से होना चाहिए, याद होना चाहिए। अब देखते हैं आगे। देखिए, जो मैंने तीन लिस्ट बताई थी कि भाग सात में की तीन लिस्ट बनी हुई है, देखिए बताया था नहीं है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची। तो इनकी पूरी ये लिस्ट है। वीडियो को पॉज करके आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। तो केंद्र सरकार के अंडर में आता है defence, atomic energy, foreign affairs, मतलब जितने केंद्र सरकार के बारे में हम लोग जानते हैं, war and peace, banking, railway, post और फॉरेन करेंसी। राज्य सरकार के अंडर में क्या क्या आता है? Agriculture, police, prison, jail, local government, public health, land, liquor, animal husbandry और state public service. Concurrent list, concurrent list में मतलब दोनों ही मिलवा के काम करते हैं। Education, transfer of property other than agriculture, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, ठीक है। एग्रीकल्चर आता है राज्य में और transfer of property other than agriculture आता है कॉन्करेंट में। फॉरेस्ट और ट्रेड यूनियन। चलिए अब इनसे जितने भी क्वेश्चन बन सकते हैं उनको फॉलो करते हैं। और आगे बढ़ने से पहले ये हमारा फर्स्ट जून से S S C ten thousand five hundred plus question की जो बुक है उसकी सीरीज़ लॉन्च होने वाली है। अधिक से अधिक मात्रा में जुड़े और इसका लाइव बैच होगा तो पढ़ने में भी मज़ा आएगा। तो अधिक से अधिक मात्रा में जुड़ें और लोगों को बताएं। और करंट अफेयर का शो स्टार्ट होने वाला है जल्द ही, तो इससे आपके करंट अफेयर के बारे में भी अच्छी तैयारी हो जाएगी। चलिए क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस भाग में राज्य केंद्र के संबंध का विवरण है? राज्य केंद्र के संबंध का विवरण है, तो ये विवरण दिया हुआ है हमें भाग ग्यारह में। देखिए थोड़ा सा डिटेल बता देता हूँ। संबंध तीन प्रकार के इसमें बताए गए हैं। पहला लेजिस्लेटिव मतलब विधायी, दूसरा एडमिनिस्ट्रेटिव प्रशासनिक, तीसरा फिनेंशियल मतलब वित्तीय। ये तीन संबंधों के बारे में बताया गया है भाग ग्यारह में। अभी मैं अनुच्छेद की बात नहीं कर रहा हूँ, अनुच्छेद से क्वेश्चन हम लोग कल करेंगे। तो इसको तीन पार्टों में बांटा गया है भाग ग्यारह को, लेजिस्लेटिव, एडमिनिस्ट्रेटिव और फाइनेंशियल। भाग ग्यारह बताता है हमको कि राज्य और केंद्र के संबंध का विवरण कहाँ मिलता है संविधान में, भाग ग्यारह में। चलिए आगे देखते हैं। भारतीय संविधान में कितनी अनुसूचियां हैं? तो अभी पढ़ा था जस्ट हम लोगों ने, बारह अनुसूची हैं।
आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। खेल का विषय भारतीय संविधान की किस सूची के, किस सूची में आता है? खेल का विषय अभी पूरी लिस्ट देखी हम लोगों ने, स्टेट में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की किस सूची में पंचायती राज व्यवस्था स्थापित है? तो पंचायती राज राज स्थापित है ग्यारहवें अनुसूची में और इसको तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था। तिहत्तरवां संविधान संशोधन के तहत जोड़ा गया था ग्यारहवीं अनुसूची को। आगे देखते हैं, भारतीय संविधान की छठी अनुसूची का निम्न में से किस राज्य के आदिवासियों पर नियंत्रण नहीं है? तो किसमें नहीं है? मणिपुर में नहीं है। अगर आपको याद होगा तो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे आपको याद करने का तरीका बता देता हूँ। ये सिक्किम आया, मेघालय, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम, देखिए तो कौन से राज्य पे नहीं है ये देख लीजिए, बहुत अच्छे से याद हो जाएगा हमेशा के लिए। इस पे नहीं है, इस पे नहीं है, इस पे नहीं है। अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड और मणिपुर, इन तीनों पर नहीं है। ठीक है, जो उत्तर पूर्व के टॉप थ्री के हमारे होंगे, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर, इन तीनों पर नहीं है। याद रखना इस चीज़ को, मैप से याद रखना, हमेशा याद हो जाएगा। भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्र शासित प्रदेशों से संबंधित प्रावधान है? किसमें है? भाग आठ में, भाग आठ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, तिहत्तरवें संवैधानिक अधिनियम ने भारतीय संविधान में कौन सा भाग जोड़ा था? कौन सा भाग जोड़ा था? तो आंसर है भाग नौ। क्या जोड़ा गया था? पंचायत, पंचायती राज को जोड़ा गया था। कौन से साल में हुआ था? 1992। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों की सूचीबद्ध है? मौलिक अधिकारों की सूचीबद्ध है तो ये किसमें है? भाग तीन में, भाग तीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
एक विषय के रूप में कृषि संविधान की किस सूची में शामिल है? तो अभी देखा था उन्होंने, एग्रीकल्चर होगा तो किसमें होगा? स्टेट में। और एग्रीकल्चर लैंड को छोड़कर जो लैंड होगी वो किसमें होगी? कॉन्करेंट में। तो एग्रीकल्चर किसमें? स्टेट लिस्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान, भारतीय संविधान की निम्न में से किस अनुसूची में संवैधानिक पदाधिकारियों द्वारा ली ली जाने वाली शपथ का उल्लेख है? कौन सी शपथ है? तीसरी अनुसूची में। शेड्यूल का मतलब अनुसूची और पार्ट का मतलब भाग। तो तीसरी अनुसूची में शपथ का उल्लेख है। भारत के संविधान के अनुसार मवेशी एवं पशुपालन का विषय किसमें शामिल है? तो किसमें शामिल है? अभी देखा था हम लोगों ने, स्टेट लिस्ट में। ठीक है, स्टेट लिस्ट में। एक और बात, एक एक्ट है prevention of cruelty to animal, जो जानवरों को परेशान करते हैं उनके लिए एक्ट, एक्ट बनाया गया है, उसका नाम है prevention of cruelty to animals act 1960। ठीक है, ध्यान रखिएगा ये भी। भारत के संविधान के भाग आठ से संबंधित है। क्या संबंधित है? केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश। चलिए इस क्वेश्चन को थोड़ा सा ऑप्शन से भी करने की कोशिश करते हैं। भाग नौ में पंचायत किसमें आता है? भाग नौ में आता है। नगरपालिका नौ ए में आता है और राज्य भाग छः में आते हैं। तो भाग आठ में कौन आएगा? केंद्र शासित प्रदेश। आगे देखते हैं, भारत के संविधान की किस अनुसूची का मिलान उसकी सामग्री के साथ गलत किया गया है? चलिए स्टार्टिंग करते हैं। दूसरी अनुसूची में भाषा, और यही तो गलत है, दूसरी अनुसूची में भाषा नहीं है। भाषा आती है आठवीं अनुसूची में और दूसरी में क्या आता है? सैलरी। ये गलत हो गया, तो आंसर क्या आ गया? ये यही गलत है, गलत पूछा गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के संविधान में छठी अनुसूची में निम्न में से कौन सा राज्य शामिल है? तो याद कीजिए, देखिए नागालैंड की बॉर्डर मिलती है, मिजोरम की नहीं मिलती, मणिपुर की मिलती है, अरुणाचल प्रदेश मिलती है, मिजोरम की सबसे नीचे है। तो आंसर क्या है? मिजोरम। ऐसे याद रखिए, जो लाइन से तीन है, अरुणाचल प्रदेश, नागालैंड, मणिपुर।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची के अनुसार कितनी भाषाओं को अनुसूचित भाषाओं में गिना गया है? तो इसका आंसर है बाईस। इसका आंसर है बाईस। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा विषय भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत आता है? तो ग्यारहवीं अनुसूची के अंतर्गत आता है स्वास्थ्य और स्वच्छता। स्वास्थ्य और स्वच्छता इसको जोड़ा गया था तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में। इसमें क्या क्या आता है एक बार देख लीजिए। ड्रिंकिंग वाटर इसमें आता है, एनिमल हस्बेंड्री इसमें आता है, डेयरी एंड पोल्ट्री, एग्रीकल्चर और लैंड इम्प्रूवमेंट। लैंड इम्प्रूवमेंट आप चाहें तो पॉज करके लिख सकते हैं। इसका आंसर है health and sanitization. Next question, भारतीय संविधान के भाग चार में प्रावधान है। भाग चार में क्या है? डीपीएसपी बताया था मैंने, ब्रैकेट में लिखा था, राजनीति के निर्देशक तत्व। राजनीति के निर्देशक तत्व। तो ये हमारे इस टॉपिक के previous year हैं और जितने मैंने थ्योरी बताई है उसको अगर आप याद कर लेंगे तो आप अपने आप सॉल्व करके देखिएगा और अपना स्कोर बताइएगा। इसमें सेवनटीन क्वेश्चन है, आप कमेंट कीजिएगा कि आपके क्वेश्चन कितने सही हुए। ठीक है, thanks for watching, God bless you all.